नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak, मैं हूं रजत देवगन। आज के हमारे मेहमान बेहद ही खास हैं क्योंकि आर्थिक नीतियों को समझने और बनाने में तो इनका डंका बजता है दुनिया भर में, लेकिन इनकी आलोचना भी हुई है और इन्होंने आज तक बेबाक तरीके से अपनी राय रखी है। जी हां, आज के हमारे खास मेहमान हैं RBI के पूर्व गवर्नर डॉक्टर Raghuram Rajan और साथ ही में डॉक्टर Rohit Lamba जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत शुक्रिया biztak को अपना समय देने के लिए।
Thank you.
Excited तो मैं बहुत हूँ इस इंटरव्यू के लिए क्योंकि ये मेरी लाइफ टाइम के लिए एक बहुत ही एक सीख होगी, एक लर्निंग होगी आपसे बात करना, और जो भी आप बताएंगे उससे हमारे व्यूअर्स भी बहुत कुछ सीखेंगे। लेकिन ये भी बता दूं आपको कि राजन सर ने और रोहित जी ने ये बुक एक लिखी है और इसका नाम है Breaking The Mould, और बुक मैंने पूरी पढ़ी है शुरू से आखिरी तक और बहुत कुछ सीखने को मिला इससे। एक तो मैं ये चाहूंगा कि आप इस बुक का इनॉग्रेशन हमारे मंच पे कर दें सर एक बार।
आप ही
सर नहीं, आप ही करो।
ये three way process.
So this is the book Breaking the Mould, Reimagining India's Economic Future by Raghuram G Rajan and Rohit Lamba. और इसमें
इसका हिंदी अनुवाद भी छप गया है।
हाँ, ये हम बोलना चाहेंगे कि अभी प्री ऑर्डर हिंदी अनुवाद है और दिसंबर 18 को हिंदी अनुवाद रिलीज हो रहा है।
अच्छा, इसी के साथ मैं ये बता दूं कि biztak पे आप ये जो शो दे, देख रहे हो इसका हमने आज ही आ, नाम दिया है, वो है बिज टॉक। इसमें इसको हमने आज से ही लॉन्च कर दिया है और इसमें भी जानी मानी हस्तियों से हम बात करेंगे, उनकी सोच जनता के सामने पहुंचाएंगे। तो सर इस Thank you sir, आपको भी इस बुक के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
शुभकामनाएं आपके शो के लिए।
लेकिन शुरुआत करते हैं इस बुक के टाइटल के साथ ही, Breaking The Mould, यानी कि किसी चीज को बिल्कुल नए तरीके से करना। तो राजन साहब, सवाल आप ही से ही होगा, ये है तो भारतीय अर्थव्यवस्था के ऊपर, किसी भी चीज को नई तरीके से करना, यानी अभी तक आपको लग रहा है कि भारत में कुछ गड़बड़ चल रही है, कुछ इकोनॉमिक नीतियों में ऐसी कुछ कमियां जिनको नए तरीके से ड्राफ्ट करने की बहुत जरूरत है।
हमारी अर्थव्यवस्था के उत्पादन की गति बढ़ाना है, वो तो हम जानते हैं, क्योंकि अब अगर बाहर देखते हैं तो रो, रोजगारी काफ़ी ज़्यादा है। हाँ, हम अच्छा कर रहे हैं, छः परसेंट सात परसेंट की गति पे चल रही है अर्थव्यवस्था, लेकिन उसको अगर हमें नौकरी चाहिए सब सब लोगों के लिए तो उस उस गति को बढ़ाना है। अब किस तरह के से बढ़ाएंगे? एक तो पुरानी पथ है जो हम इस किताब में कहते हैं चीनी पथ, मतलब कि मैन्युफैक्चरिंग लेड ग्रोथ, यानी कि मैन्युफैक्चरिंग के निर्यात करके आप जल्दी से you know developing country से डेवलप बनाएंगे लेकिन उसमें दो प्रॉब्लम है। एक तो अभी जब चीन ने शुरू किया उस उस पथ पे तो उनका कंपटीशन अमेरिकन वर्कर्स के साथ था, United Kingdom के वर्कर्स के साथ था, और जो चीन में जो वर्कर्स थे उनका जो आय था बहुत ही कम था। And that cheap labour was the source of their competitiveness. अब जब हम आएंगे इस पथ पे तो हमें हम तो चीन के साथ compete कर रहे हैं, वियतनाम के साथ compete कर रहे हैं, जिनके वर्कर्स उनका आय भी बहुत ही कम है, तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, तो इसलिए वो एक एक फ़र्क है। दूसरी फ़र्क ये है कि दुनिया तो आगे चली गई। अब अब अगर पूछेंगे अमेरिका में वो कहेंगे कि हम तो अंदर ही उत्पादन करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग हम ऑनशोरिंग करेंगे, यानी कि वापस ले आएंगे अमेरिका में। कैसे ले आएंगे? हम रोबोट इस्तेमाल करेंगे, हमें मजदूर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है, और हम एआई इस्तेमाल करेंगे। तो दुनिया आगे बढ़ गई और प्रोटेक्शनिज्म जो कहते हैं वो भी बढ़ गया। अब आप देखेंगे कि अमेरिका में चीनी मैन्युफैक्चरर्स पे 20% टैरिफ लगाया, यानी कि इंपोर्ट टैरिफ। और हम इसलिए कह रहे हैं कि अगर भारत चाहती है कि उसी पथ पे चले तो बहुत मुश्किलें पड़ेंगे, तो एक नया पथ ढूंढना है। वो कौन सा पथ है वो हम किताब में लिखते
वो इस किताब में है कि किस तरीके से नई पॉलिसीज को ड्राफ्ट करना जरूरी है। आ, लेकिन सर, आपका एक हाल फिलहाल का इंटरव्यू में सुन रहा था, उसमें कह रहे थे कि आप पाँच परसेंट की ग्रोथ इंडिया को हासिल करना बहुत मुश्किल पड़ जाएगा। ये तो क्वार्टर टू का आंकड़ा आ गया seven point six percent, RBI इस बार बोल रही है seven percent for F Y twenty four. तो ये क्या आंकड़े सच्चाई दिखा रहे हैं जो सरकारी आंकड़े रिलीज हो रहे हैं?
हैं। आंकड़े तो सच्चे हैं, थोड़े टेक्निकल चीज़ें हैं इसमें कि जीडीपी को कैसे कंप्यूट करें। उसमें एक चीज़ है जीडीपी डिफ्लेटर, वो ऊपर जाती है नीचे जाती है, अब नीचे है इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा ग्रोथ मिल रही है हमें। लेकिन असलियत में दो चीज़ें हुई साल की शुरुआत से। मैंने ये साल के शुरुआत में कहा था कि हम भाग्यशाली होंगे अगर पाँच परसेंट पहुंचेंगे। तो दो चीज़ें बदल गई। एक तो ये है कि दुनिया की गति, उत्पादन की गति बढ़ी है। लोग सोच रहे थे फेडरल रिजर्व ने पाँच परसेंट इंटरेस्ट रेट को पाँच परसेंट से ज़्यादा बढ़ाया, गति धीमी होगी। अब पिछले क्वार्टर में अमेरिका की ग्रोथ पाँच परसेंट थी, उनका पोटेंशियल है दो परसेंट, यानी कि फ़र्क तीन परसेंट था। हम आ, हमारा पोटेंशियल है छः परसेंट, हमने साढ़े सात इस क्वार्टर में किया, तो हमारा डिफरेंस है वन एंड हाफ परसेंट। यानी कि दुनिया की गति से हमारा कुछ फ़ायदा हुआ, वो एक चीज़ था। दूसरा चीज़ ये है कि जो आ, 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 साल के शुरुआत में हम सोच रहे थे कि ये जो कमोडिटी प्राइसेस हैं, ऑयल वगैरह ऊंचे रहेंगे, कम हो गए। तो वो दूसरी चीज़ है जो हमें बेनिफिट हुआ, क्योंकि चीन की गति काफ़ी कमी कम हो गई, वो दूसरा कारण है। तीसरा कारण गवर्नमेंट, सरकार, हमारा सरकार ने काफ़ी इंफ्रास्ट्रक्चर पे आ, आ, उन्होंने स्पेंडिंग किया, तो इसलिए इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण भी हमारा ये दो जो क्वार्टर्स हैं अच्छे हुए, उन गति बढ़ गई। तो कारण है जो साल में हम सोच रहे थे कि काफ़ी मुश्किलें होंगी, हम भाग्यशाली हुए और सरकार में सरकार ने भी कुछ काम किया तो हम साढ़े सात पहुंच गए। लेकिन इससे हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आगे हम बेरोजगारी को कैसे कम करेंगे। अभी अब सीएमआई के डेटा अगर देखेंगे तो वो कह रहे हैं बेरोजगारी तो दस परसेंट पहुंच गया। तो ये जो उत्पादन की गति है उसमें हम हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि नौकरियां पैदा हो रहे हैं क्या, और न सिर्फ नौकरियां पैदा हो रहे हैं लेकिन कितने नौकरियां पैदा हो रहे हैं, तो उसके लिए हमें काम करना है।
लेकिन राजन सर, ये stockmarket तो रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड लगा गया खुशी के मारे, और इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस भी स्काई हाई देखने को मिल रहा है, नए स्तर पे काम कर रहे हैं। इस मार्केट की हकीकत को आप कैसे देखते हो? क्या ये सही है समझना कि अगर stockmarket रिकॉर्ड स्तर पे पहुंचे तो that means कि आपकी इकोनॉमी बहुत बढ़िया प्रदर्शन कर रही है? ये पिक्चर तो बहुत हरी हरी नजर आ रही है।
नहीं, तो stockmarket तो एक इकोनॉमी का एक सेक्टर को देख के बढ़ रही है। कौन सा सेक्टर है? फॉर्मल बिग फर्म्स की सेक्टर को देख के बढ़ रही है। आ, क्यों बढ़ रही है? क्योंकि आ, आ, जो प्रॉफिटेबिलिटी है उस सेक्टर का काफ़ी अच्छा है और आ, अगर आप देखेंगे बैंक क्रेडिट भी बढ़ रही है, तो काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे चल रहे हैं। अब जब चीज़ें अच्छे चल रहे हैं तो क्या हमें ये कहना कि कोई कमज़ोरी नहीं है, बस India is doing fantastically, we shouldn't worry. हम ये कह रहे हैं कि अब अगर आप अगले बीस साल को देखेंगे, हमें हमारे अर्थशास्त्र में क्या कमजोरियां हैं, उनको कैसे ठीक करेंगे। हम एक दो क्वार्टर्स के बारे में नहीं सोच रहे हैं। आप दो हज़ार दो हज़ार सैंतालीस में एक डेवलप विकसित देश बनना चाहते हैं, तो यहाँ से वहाँ तक क्या करना चाहिए हमें। और हम ये किताब में लिख रहे हैं कि अगर आपको वहाँ पहुँचना है तो ये जो चीनी पथ है वो थोड़ा मुश्किल है, और कौन सा पथ लेना है और उसके लिए आपको क्या करना है आज। तो एक उदाहरण देता हूँ।
ये जो हमारे बच्चे हैं, 35% को मैलन्यूट्रिशन या कुपोषण का प्रॉब्लम है। अगर वो बच्चे बड़े हो जाएंगे और वो कुपोषण को ठीक हम नहीं करेंगे तो उनका दिमाग तो उतनी अच्छी तरह से नहीं चलेगा जैसे कि आम आदमी का दिमाग चलेगा, और उनका हेल्थ भी, उनका स्वास्थ्य भी इतना ठीक नहीं रहेगा। अगर 35% आपका वर्कफोर्स ठीक नहीं है तो आप, आप विकसित देश कैसे बनेंगे? और जो लोग, जो बच्चे आज 1 2 3 साल के हैं वो उस वक्त 23-25 साल के होंगे, तो हम विकसित देश कैसे बन सकते हैं? तो ये सब प्रॉब्लम्स को देखना है। लेकिन मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि हम खुश हैं इस, इस, इस उत्पादन की गति से, और हमें देखना है कि भारत में ठीक क्या चल रहा है। तो इस किताब में हम काफ़ी उदाहरण देते हैं कि ये एंटरप्रेन्योर्स क्या कर रहे हैं, और हम और भी बात कर सकते हैं उन, उन उदाहरणों के बारे में। एक अग्निकुल के बारे में हमने लिखा है कि चेन्नई में वो रॉकेट बना रहे हैं और थ्री डी प्रिंटेड रॉकेट्स बना रहे हैं और 20-30 फुट के रॉकेट बना रहे हैं सैटेलाइट भेजने के लिए। एक पीसी मुस्तफ़ा वो इडली का बैटर बना रहे हैं और बेच रहे हैं हर जगह और 2-3 हज़ार लोगों को एम्प्लॉय कर रहे हैं। ये सब सक्सेस स्टोरीज हैं, इनको बढ़ाना है क्योंकि हमें एक मुस्तफ़ा नहीं चाहिए, हज़ारों मुस्तफ़ा चाहिए। एक रविंद्रन नहीं चाहिए, हज़ारों रविंद्रन चाहिए।
यही सवाल रोहित जी आपके लिए भी था कि अमीर देश कैसे बनेगा भारत। ये आपकी जो आपने बुक लिखी है उस पर लिखा हुआ है कि पर कैपिटा जीडीपी अगर एशियन कंट्रीज की तुलना में देखो तो भारत का बहुत कम है। तो ये प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए, पर कैपिटा इनकम को बढ़ाने के लिए आप क्या समझते हैं कि क्या सही रणनीति होगी?
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी हम ये ऐसे स्टेटमेंट्स दें कि भारत अब दुनिया का छठा, पांचवा, चौथा, तीसरा सबसे बड़ा इकोनॉमी बन रहा है, हमेशा हमको ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि पर कैपिटा इनकम के के मापदंड पे हम लोग कहाँ पे हैं, और उसमें हम काफ़ी नीचे हैं, क्योंकि भारत का पर कैपिटा इनकम करीब ढाई तीन हज़ार डॉलर के स्तर पे है, चीन का बारह, साढ़े बारह, तेरह है, कोरिया का पैंतीस हज़ार डॉलर है। Just to give a context कि हम कहाँ पे हैं अभी। और यही उद्देश्य है, लक्ष्य है, जब प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि दो हज़ार सैंतालीस तक हमें एक विकसित देश बनना है, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण लक्ष्य है जिसकी अभिलाषा हम सबको होनी चाहिए। और वो लक्ष्य प्राप्त कैसे होगा, ये थोड़ा सा शॉर्ट टर्म क्वार्टर के उतार चढ़ाव से परे एक विजन का सवाल है कि हम, हमारा क्या विजन है। डेंग शियाओपिंग ने एक चाइना के लिए एक विजन रखा था कि ये एक विजन होगा जो चाइना फॉलो करेगा अगर बीस, तीस, चालीस साल तक और कड़ी मेहनत करेगा तो ये विजन प्राप्त हो सकता है। उसी तरह हम ये सवाल पूछ रहे हैं कि आज के मद्देनजर रखते हुए, आज की स्थिति को देखते हुए, भारत के बल और कमियों को देखते हुए हमारा विजन क्या होना चाहिए। और भारत उस स्थिति तक तब पहुंचेगा जब आपने बहुत अच्छा शब्द इस्तेमाल किया, प्रोडक्टिविटी, you know, जैसे कि अगर आप देखते हैं, अगर एक खेत पे दो लोग काम कर सकते हैं लेकिन छह लोग काम कर रहे हैं, तो अर्थशास्त्री कहते हैं, या फिर अगर आप ये कॉफ़ी पीने जाएं अगर कोई कॉफ़ी शॉप में, स्टारबक्स में, और वहाँ काउंटर के पीछे सात लोग खड़े हैं, तो सब they will all be counted as employed, कि सब एम्प्लॉयड हैं, जबकि दो लोग वहाँ काम कर सकते हैं वो। तो होता क्या है कि अगर आप दो लोगों का काम छः सात आठ लोग कर रहे हैं तो वो डेटा पकड़ नहीं पा रहा है कि प्रोडक्टिविटी बहुत कम है देश की, कि, कि हमारे वर्कफोर्स की। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम ऐसी नौकरियां कैसे जनरेट करें। So not just the quantity of growth matters, जो हम किताब में बोलने की कोशिश है, the quality of growth also matters, कि हम किस तरह की नौकरियां जनरेट कर पा रहे हैं हमारे लोगों के लिए, जिससे कि भारत की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। और इसके संदर्भ में हमने एक बहुत पुख्ता तथ्य रखा है, हमें लगता है कि ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑल्टरनेट मॉडल हो सकता है कि आप उन चीज़ों पे फोकस करिए जिसमें आप अच्छे हैं। You know, एक वो कोलोकियली बोला जाता है कि आप उस रेस में मत दौड़िए जिसमें आपको पता है कि आप सिक्स सेवन्थ एट्थ आएंगे, या मतलब अब, अब मध्य वर्ग में रहेंगे। एक ऐसी रेस है जिसमें भारत ऑलरेडी बहुत आगे है, जो रेस है जो हाई स्किल सर्विसेज की रेस है, कि हमने नब्बे के दशक से ही IT exports करना शुरू कर दिया था। हम फाइनेंस कंसल्टिंग इंडस्ट्री में बहुत आगे तक आए हैं, हम एजुकेशन की फील्ड में भी काफ़ी अच्छे हैं। आप सक्षम हैं, हम देखिए हमारे यहाँ से ग्रेजुएट किए हुए लोग आज कौन कौन सी कंपनियों के सीईओ हैं, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट। और दूसरे ए, ए, एक जो संदर्भ जो आ रहा है जिसमें हम बहुत अच्छे उभर रहे हैं, वो है कि मैन्युफैक्चरिंग भी एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होता है। अब अगर आप एक, आप सबके पास एक फ़ोन होगा, फ़ोन देखते हैं, हम लोग खुश हो रहे हैं कि अभी you know Apple आके भारत में फैक्ट्री लगा रहा है, अच्छी बात है, हमें खुश होना भी चाहिए, लेकिन वो काफ़ी लो एंड है वैल्यू चेन का। जो सबसे बड़ा, जो अगर आप अगर आप एप्पल की मार्केट वैल्यू देखें तो करीब तीन ट्रिलियन डॉलर है, और अगर आप फॉक्सकॉन की वैल्यू देखें जो एक्चुअली में एप्पल एप्पल बना फ़ोन बनाता है, पचास बिलियन डॉलर है। एप्पल साठ गुना का मूल्य है फॉक्सकॉन के मुकाबले। क्यों? क्योंकि वो हाई वैल्यू चेन कैप्चर कर रहे हैं। एप्पल डिजाइन कर रहा है phone, Apple R and D डाल रहा है, और उसके बाद एप्पल जो प्रोडक्ट्स बेच रहा है, आईट्यून्स और जो भी ऐप्स आप डाउनलोड करें वो सब एप्पल के पास है। तो हम इसको बोलते हैं स्माइल कर्व, कि ये ऐसा कर्व है जिसके अंदर भारत को हाई वैल्यू ऐड जो है वो कैप्चर करना चाहिए। इसलिए नहीं क्योंकि कि हमारी you know हमें सीधा जंप कर देना चाहिए, क्योंकि इसमें हमें लगता है हमारा ऑलरेडी कंपैरेटिव एडवांटेज है। तो यदि हम हाई वैल्यू ऐड को कैप्चर कर लेंगे तो लो वैल्यू ऐड पे भी हमारा कंट्रोल रहेगा कि हमें इंडिया में फैक्ट्री सेटअप करनी है या वियतनाम में फैक्ट्री सेटअप करनी है, इंडिया के कौन से प्रदेश में फैक्ट्री सेटअप करनी है। तो एक अलग नजरिया है ये जो हम पेश कर रहे हैं अपनी किताब में। ऐसा नहीं है कि हम कह रहे हैं कि आप मैन्युफैक्चरिंग मत करिए, ऑब्वियसली मैन्युफैक्चरिंग करनी चाहिए इंडिया में, और मैन्युफैक्चरिंग आएगी भी, क्यों? क्योंकि जियोपॉलिटिक्स की वजह से सारे देश जो हैं, जो स्पेशली वेस्टर्न यूरोप और यूएस, वो चाह रहे हैं कि हम चाइना से एग्जिट करके वो लोग कहीं और देशों में जाएं। तो भारत में मैन्युफैक्चरिंग आएगा ही आएगा। हमें इनफैक्ट ट्राई करना चाहिए कि और आए। जो जो दो तीन आंकड़े जो आपने जब ग्रोथ के आंकड़े बोले, जो जरूरी देखने वाले हैं कि एफडीआई भारत में कम हो रहा है।
प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भारत में कम हो रही है, प्राइवेट कंजम्पशन भारत में कम हो रही है, तो ये सब क्यों हो रहा है, ये समझ लेना चाहिए। एक अलग पाथ हम हम बताने की कोशिश कर रहे हैं इस किताब में।
तो जो स्माइल का आपने बोला वैल्यू चेन में, उसमें शुरू का प्रोसेस are and D process और आखिरी में मार्केटिंग वाला process is the main process, बीच में हो जाएगा, कोई भी कर लेगा।
हाँ, तो, तो, हाँ, मुझे हाँ, सो, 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 नहीं, नहीं, कोई बात नहीं, एक, एक कंपैरेटिव एडवांटेज की बात है और स्किल की बात है कि अगर आप एक स्माइल कर्व को देखें तो एक स्माइल को ऐसे देखा जाए तो यहाँ पे जो होता है प्रोडक्ट का डिजाइन होता है, उसकी सोच होती है, कंसेप्चुअलाइजेशन होता है, आ, वो सब बहुत हाई वैल्यू होता है। बिकॉज क्यों होता है, क्योंकि जो, जो साइंटिफिक टर्म्स बोला जाता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आप ओन करते हैं। एप्पल जबकि मैन्युफैक्चर नहीं कर रहा है फोन, लेकिन वो ओन करता है उसको। उसी तरह जब आप, you know, आप, आप दूसरी तरफ आते हैं कि आ, आप किसी चीज़ की मार्केटिंग कर रहे हैं, आप उसकी सेल कर रहे हैं, आप उसकी अटैच फाइनेंसिंग कर रहे हैं और कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं।
और कंटेंट भी है उसमें,
टिकटॉक जैसे है वो, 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 वो एक सॉफ्ट हार्डवेयर नहीं है, वो एक सॉफ्टवेयर है, वो एक कंटेंट उसमें टिकटॉक एप्पल आईफोन के अंदर जाता है, आईट्यून्स है।
आईट्यून्स है।
तो ये एक दो एंड है उसके जिसमें भारत दोनों तरफ भारत का कंपैरेटिव एडवांटेज है। बैंगलोर में one fifth of the chip design in the world is happening in India, but problem ये है कि इंडिया वो कंपनी ओन नहीं करता है, तो हम लोग उसका जो, जो उसका मूल्य है वो कैप्चर नहीं कर पाते हैं। तो आप अगर मैं अगर इंजीनियर्स हैं, चिप डिजाइन बना रहे हैं, हमें सैलरी मिलेगी, लेकिन जो उस कंपनी की वैल्यू है वो अमेरिका या यूरोप में ही है। तो भारत को बहुत कोशिश करनी चाहिए हाई एंड वैल्यू कैप्चर करने के लिए।
राजन सर, लेकिन सरकार भी तो ये कह रही है कि घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देगी, तो अगर घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देगी तो क्या हम चाइना, कोरिया, ताइवान, वियतनाम इनको पछाड़ देंगे?
नहीं, जैसे Rohit Lamba जी ने कहा कि प्रॉब्लम ये है कि उनके पास न सिर्फ वर्कर्स हैं जो काफ़ी शिक्षित हैं और कुशल हैं, ये भी है कि उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया है, इन्होंने काफ़ी काम किया है। तो जब हम उनके साथ compete कर रहे हैं वो मैन्युफैक्चरिंग के लिए, तो हम थोड़े पीछे रह गए और इसलिए गवर्नमेंट, सरकार तो सब्सिडी दे रही है, प्रोडक्शन लिंक सब्सिडी वगैरह, लेकिन हम ये कह रहे हैं ठीक है शायद मैन्युफैक्चरिंग आ जाएगा इंडिया में, लेकिन ये जो चीज़ें हम अभी भी कर रहे हैं जैसे कि चिप डिज़ाइन वगैरह, उसको बढ़ाना है। उसको कैसे बढ़ाएं? बिकॉज जो जिस रेस में हम आगे हैं उस पे इन्वेस्ट करना है, क्योंकि वहां पे हमारा वैल्यू एडेड इतना ज़्यादा होगा और उससे शायद कभी-कभी मैन्युफैक्चरिंग भी आएगा। लेकिन सर्विसेज में भी काफ़ी ज़्यादा जॉब्स हैं और किताब में हम बताते हैं कि हम नौकरियां कैसे पैदा करेंगे सर्विसेज में भी। कभी-कभी लोग कहते हैं कि आ, आप सर्विसेज कह रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर नौकरी इंडिया में सर्विसेज में ही पैदा हुए हैं। जब आप देखेंगे मैन्युफैक्चरिंग में काफ़ी स्टेडी रहा है, लेकिन इंक्रीमेंट कभी नहीं हुआ है। जो लोग एम्प्लॉयड हैं मैन्युफैक्चरिंग में वो नीचे ही रह गया है।
लेकिन जो लोग एग्रीकल्चर से बाहर आ रहे हैं वो सर्विसेज में जा रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि उसको काफ़ी बढ़ा सकते हैं और हम उपाय बता रहे हैं इस किताब में।
और अभी आपने ना मैन्युफैक्चरिंग के लिए पीएलआई का भी जिक्र कर दिया। सर, आप बहुत आलोचना भी करते हो पीएलआई स्कीम की। ये क्या पीएलआई स्कीम जो सरकार दे रही है कॉर्पोरेट्स को, इससे आप संतुष्ट नहीं हो क्या? ये तो है ना कि ग्रोथ के लिए और कुछ तो डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए ये पीएलआई स्कीम होना जरूरी है।
ये मेरे ख्याल में पुराने विचार हैं। जब हमने you know nineteen seventies और एटीज़ में प्रोटेक्ट किया हमारे इंडस्ट्री को, कहा था इनको सब्सिडी चाहिए, हम, हमने चुना इस इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करेंगे, उस इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करेंगे, हमने ये सब किया। कौन सा इंडस्ट्री निकला इसमें से जो कंपेटिटिव था दुनिया में, जि, जिसमें से जॉब्स निकले, वो IT industry था। उसमें गवर्नमेंट ने क्या किया? कुछ नहीं किया, वो अपने आप पैदा हुआ। हम ये नहीं कह रहे हैं कि गवर्नमेंट को कुछ नहीं करना चाहिए, हम ये कह रहे हैं ये पुराने तरीके हैं, टैरिफ बढ़ाओ, सब्सिडी दे दो, उस इंडस्ट्री को यहाँ पे लाओ और उम्मीद करो कि ये बढ़ेगी। हम ये कह रहे हैं कि आपको जो सब्सिडी देंगे ज़रूर आएंगे, ज़रूर यहाँ पे बनाएंगे चीज़ों को, असेंबली करेंगे, लेकिन इस इंडस्ट्री को बढ़ाने के लिए कुछ और चाहिए। क्या चाहिए वो हम कह रहे हैं कि अगर आप इन्वेस्ट करेंगे, इंडिया का सबसे बड़ा एसेट है उनकी जनता, उनकी कुशलता को कैसे बढ़ाएं, ह्यूमन उन आ, मानव पूंजी जो कहते हैं, human capital को कैसे बढ़ाएं, वो that is our most important problem.
human capital.
हम जब एंटरप्रेन्योर्स के साथ बात करते हैं और पूछते हैं कि आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, वो कहते हैं हमें वर्कर्स नहीं मिलता है। तो हम ये हैरान से पूछते हैं कि इंडिया में इतने सारे वर्कर्स हैं, क्यों नहीं मिलता? वो कहते हैं कि उनके पास ना स्किल्स हैं ना एजुकेशन है जो हमें चाहिए, और जिनके पास वो है वो कम लोग हैं और उनका दाम बढ़ जाता है। जैसे आप देखेंगे you know consulting में काफ़ी कंपनीज हैं जो आ रहे हैं, जो देख रहे हैं, ढूंढ रहे हैं कि एम बी एस कहाँ है, वेल ट्रेंड एम बी एस कहाँ है, वो उनको एम्प्लॉय कर रहे हैं। अगर हम लोगों को, if we give them better skills, better education, if we find ways of training them better, companies will come. We don't need to give subsidies, but focus on that. और हम ये कह रहे हैं जब सरकार जल्दी से कर, करना चाहती है, कभी-कभी भूल जाते हैं कि फंडामेंटल्स को ठीक करना है, वो सबसे महत्वपूर्ण है if you want to grow for the next twenty years.
कि रोहित जी, लेकिन यही सवाल है कि देश का युवा जो है, अब सबका तो नहीं आईआईटी और आईआईएम में एडमिशन हो जाता, तो एक तो एजुकेशन सिस्टम को कैसे दुरुस्त किया जा सकता है, और जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है that is unemployment, बेरोजगार घूम रहे हैं युवा, बहुत संख्या बढ़ रही है, तो इसको कैसे ठीक किया जा सकता है?
ये इसमें सबसे पहली बात ये एक एक्सेप्टेंस होना चाहिए ये कोई एक क्वार्टर में या एक साल में प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती है, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वो है। ये ऐसा नहीं कि मैंने इसको इतना ट्रांसफ़र दे दिया उतना वो कर दिया। ये एक गंभीर समस्या है जिसको एक सिस्टमैटिक तरीके से टैकल करना चाहिए। हमने जब हम ये किताब लिख रहे थे, हमने जब रिसर्च कर रहे थे किताब के लिए, हमने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो है पढ़ी। बहुत ही उम्दा डॉक्यूमेंट है। हमारे थोड़े बहुत डिसएग्रीमेंट्स हैं उस डॉक्यूमेंट से कि आ, उसमें लिखा गया है कि जो बीएड हो वही वही टीचर को क्लास स्कूल में पढ़ाना चाहिए, इससे हम अग्री नहीं करते हैं। एक कोई टेंथ क्लास महिला भी या कोई पुरुष भी जो सक्षम है वो स्कूल में पढ़ा सकता है। बाकी मोटे तौर पे वो एक बहुत ही अच्छा डॉक्यूमेंट है, you know from acknowledging early childhood challenge कि बच्चों के बहुत कम उम्र से अगर उनको ठीक से पोषण नहीं दिया जाए और ठीक से उनको बेसिक एजुकेशन नहीं जाए नहीं दी जाए तो बहुत बड़ा डिसएडवांटेज हो जाता है जो बाद में लाइफ में फिक्स नहीं किया जा सकता। All the way from there to vocational training कि भारत में कुछ, और एजुकेशन पॉलिसी में भी लिखा है कुछ हिस्टोरिकल रीजंस की वजह से और कुछ जिस तरह मॉडर्निटी इवॉल्व हुई है, हाथ से काम करने में कोई प्रॉब्लम रखी गई है, सोशल स्टिग्मा अटैच किया गया है, तो इसको इसको कैसे हटाया जाए, वोकेशनल ट्रेनिंग को कैसे इंकरेज किया जाए, ये ये बहुत डिटेल में भी डिस्क्राइब किया गया है। और फिर हायर एजुकेशन में, जिसमें हमने भी किताब में बहुत लिखा है कि हायर एजुकेशन की अभी स्थिति खराब होती जा रही है कि हमें और अच्छी यूनिवर्सिटीज़ बनानी पड़ेंगी, जितनी हमारी अभी हैं उससे बहुत ज़्यादा। आपको एक आंकड़ा देता हूँ मैं कि सिर्फ 2022 में, सिर्फ एक साल में साढ़े सात लाख बच्चे हमारे बाहर पर चले गए पढ़ने। ये एक अपॉर्चुनिटी हम मिस कर रहे हैं। ये सारे बच्चों कुछ, चलो ठीक है, कुछ हम भी बाहर गए पढ़ने, बाहर पढ़ने जाना अच्छी बात है, लेकिन इनमें से बहुत सारे बच्चे मजबूरी की वजह से जा रहे हैं कि उनको उनको पता है कि उनको जो एजुकेशन यहाँ मिलेगा वो अच्छा नहीं है। व्हील बॉक्स का सर्वे बता रहा है कि पचास परसेंट हमारे ग्रेजुएट्स एम्प्लॉयबल नहीं है। तो एक सिस्टमेटिक तरीके से इसे टैकल करना पड़ेगा जिसमें हम जो प्राइमरी एजुकेशन को तो टैकल करें ही, लेकिन हायर एजुकेशन लेवल पे हमें इसको जो जो हमारी पॉलिसी लेवल पे है इसको बिल्कुल लिबरलाइज कर देना चाहिए। यूजीसी पे अभी ऑलरेडी बात हो रही है कौन यूनिवर्सिटी खोल सकता है, यूनिवर्सिटी को कैसे इवैल्यूएट किया जाए, सरकारी यूनिवर्सिटी को कैसे ऑटोनॉमी दी जाए, कैसे हमें बाहर से टैलेंट अट्रैक्ट करना चाहिए ताकि वो यूनिवर्सिटीज़ में आए, प्रोफेसर्स आए और पढ़ाएं यहाँ पे। क्योंकि क्या होता है कि जब वो यहाँ पे आएंगे, आप अगर ज़्यादा पीएचडीज प्रोड्यूस करेंगे तो वही फिर जाके बाकी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाएंगे। कहाँ से आएंगे? जो, जो आप एक फैंसी बिल्डिंग, रघु हमेशा जो हमेशा जोक करते हैं कि जब वो घर वापस जाते हैं तमिलनाडु में, तो वो जब वो रोड पे जा रहे होते हैं तो आप अगर चेन्नई से तिरुपति ड्राइव करें तो आपको देखेंगे हर थोड़े नुक्कड़ पे एक बड़ा सा एक शाइनी सा बिल्डिंग नजर आएगा, some and so and so engineering college. वो बिल्डिंग बहुत यूनिवर्सिटी, जैसे हम दिल्ली की भाषा में बोलते हैं शोशेबाजी है उसमें बहुत, लेकिन उसमें टीचर नहीं है ढंग के। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसको स्टेप बाय स्टेप हमने you know अभी, अभी तो मैं मोटे तौर पे बता रहा हूँ, किताब में बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि किस तरह हम इस चैलेंज को टैकल कर सकते हैं। और ये बहुत सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा है हमारे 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 आ, हमारे नज़रिए में।
लेकिन रोहित जी, एक और इंपॉर्टेंट मुद्दा है and that is chat GPT and artificial intelligence.
एक तो वैसे ही इंडिया में रोजगार के मौके हैं कम, तो ये क्या बहुत बड़ी चुनौती होने वाली है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और चैट जीपीटी, जिससे नौकरियों पर असर पड़ेगा?
ये चुनौती तो होने वाली है। ये हमें ये हमें ये हमें इसमें जो होते हैं ना, हम इकोनॉमिक्स होते हैं, we we can not afford to be behind the curve. India has to be participate in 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 the AI revolution और इसको बहुत ही प्रायोरिटी से करना चाहिए। बट कभी कभी ज़्यादातर जो इस पर कमेंट्री होती है ये थोड़ी वक्त से आगे निकल जाती है। ऐसा नहीं है कि कुछ ये सारी जॉब्स चली जाएंगी। और ये जो इकोनॉमिस्ट कहते हैं कि स्केल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है हमारी हमारी भाषा में। क्या होता है कि जब कोई चीज़ बहुत आसान हो जाती है तो उसकी डिमांड भी बढ़ जाती है। अब देखिए, आपको याद होगा कि जब आप पता नहीं, जब मैं तो जब स्कूल में था तो पहली बार एक जो कंप्यूटर आया था उसमें एक फ्लॉपी डिस्क होती थी जिसमें आप दो तीन फाइलों से ज़्यादा नहीं डाल सकते थे। जैसे जैसे डेटा चीप होता गया उसकी डिमांड बढ़ती गई। आज की तारीख में आप देखिए जो सारी मॉडर्न इंडस्ट्री है वो इसी पे बेस्ड है कि डेटा बहुत चीप हो गया है। ऊबर देख लीजिए आप या you know Amazon web service देख लीजिए, ये सब तो ये दो दो चीज़ें हैं। एक, हमें बिल्कुल पैरानॉइड रहना चाहिए कि ये आएगा और हमको इसके अहेड ऑफ the curve होना चाहिए, बिहाइंड द कर्व नहीं होना चाहिए। और दूसरा, जब कोई भी चीज़ आसान हो जाती है तो उसकी डिमांड भी बढ़ जाती है। तो होगा क्या कि मैन और मशीन का कॉम्बिनेशन जो है वो ज़्यादा वैल्यूएबल हो जाएगा मैन या मशीन को अलग अलग देखने से।
और एआई से तीन चीज़ें हो सकती हैं। एक तो नौकरियां ख़त्म हो जा सकती हैं, कई नौकरियां तो ख़त्म होंगी, जैसे कि आजकल एनालिस्ट बिजनेस रिपोर्ट को देख के एक समरी लिखते हैं, वो तो चैट जीपीटी कर सकती है, तो वो नौकरी तो ख़त्म हो जाएगी। कई नौकरियां ज़्यादा प्रोडक्टिव होंगे, जैसे आजकल वो जो कंप्यूटर प्रोग्रामर है वो चैट वो एआई के साथ 40-50% उनका प्रोडक्टिविटी बढ़ सकती है। तो उसमें अगर कंप्यूटर प्रोग्रामिंग इतना चीप हो जाता है तो मांग तो बढ़ेगी उसके लिए, तो वो दूसरी चीज़ है। और तीसरी ये है कि नए रोजगार भी पैदा हो सकते हैं। जैसे आजकल एक एक जॉब है जीपीटी प्रॉम्प्टर, यानी कि जो लोग दो तीन शब्द देंगे जीपीटी को ताकि जीपीटी वापस एक अच्छा सा जवाब दे उसके लिए, तो that itself is a new job, GPT prompter. तो मेरे ख्याल में हमें एडवांटेज लेना चाहिए एआई का, डर नहीं होना चाहिए, लेकिन हमें ये जानना चाहिए कि जो सबसे प्रोटेक्टेड जॉब्स होंगे जिसमें शिक्षा अधिकतम है और कुशलता अधिक है, वो सबसे सेफ जॉब्स होंगे। जिन जॉब्स प्लेन वनीला जॉब्स हैं उसमें शायद काफ़ी डिस्प्लेसमेंट होगा, यानी कि वो रोजगार खत्म हो, हो जाएंगे। तो इसलिए हम ये इट्स इवन मोर इम्पोर्टेंट कि हम जल्द से जल्द ये जो average level of the education and skilling of the population उसको बढ़ाएं।
इसमें और एक मैं पॉइंट ऐड करना चाहूँगा कि I think from the last estimate 58% जो वेबसाइट्स हैं, जीपीटी क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है एग्जिस्टिंग डेटा और फिर उसको जवाब देता है, वो अंग्रेजी में है। और यहाँ पे हमारा एक नेचुरल एडवांटेज है in comparison to Japan, China, Korea, कि जो अगर जितना ज़्यादा आपका एग्जिस्टिंग नॉलेज होगा उसी से ज़्यादा उसमें हमारा कंपैरेटिव एडवांटेज है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें हमें, तभी मैं कह रहा हूँ कि हमें बिल्कुल अहेड ऑफ द कर्व रहना चाहिए, इस चीज़ों में इन्वेस्ट करना चाहिए। यानी कि बाकी अगर हम, अगर सरकार यूनिवर्सिटी और इंडस्ट्री के इंटरफेस को इस चीज़ में सब्सिडाइज करे, इस चीज़ में पैसा लगाए, तो हम एक्चुअली उसे बहुत वेलकम करेंगे।
सब्सिडी वर्ड का आपने यूज़ कर लिया। चलिए अब चुनाव की ओर ही आ जाते हैं सर, आने वाले चुनाव आपकी राय तो जाननी है और आप तो बेबाक राय रखोगे। रेवड़ी कल्चर, ये पार्टियाँ देती चली जा रही हैं सर, ये तो रेवड़ी कल्चर, तो ये जो फ्रीबीज है, क्या ये इकोनॉमी के लिए खतरा है या नहीं?
मेरे ख्याल में ये जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र अगर सबसे गरीब फैमिलीज़ को हम देते हैं तो उनके लिए अच्छा है और इकोनॉमी के लिए भी अच्छा है, क्योंकि अगर और रिसर्च कहती है कि ये जो सबसे गरीब हाउस होल्ड्स हैं वो उस पैसे को लेके अपने बच्चों को ज़्यादा खाना देते हैं, दाल देते हैं चावल के के सब्स्टिट्यूट में, और you know कभी-कभी वो स्कूल के लिए फीस भरते हैं उस पैसों पैसों के साथ। ये सब अच्छा है क्योंकि वो अपने बच्चों में निवेश कर रहे हैं और वो बच्चे आगे बढ़ के वो देश के अच्छे सिटीजन्स बनेंगे। लेकिन जब हम ये ट्रांसफर्स ऐसे ही कर रहे हैं क्योंकि उसमें उससे वोट मिलती है, जब हम लोन वेवर करते हैं क्योंकि पॉपुलर पॉपुलर है और वोट मिलेंगे, तब प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि आ, सरकार के पास पैसे नहीं होंगे इंफ्रास्ट्रक्चर पे निवेश करने के लिए या you know अच्छे स्कूल्स बनाने के लिए या अच्छा हेल्थ फैसिलिटीज़ बनाने के लिए। तो हमें ये सब देखना चाहिए कि थोड़ा सा तो चलेगा, लेकिन उसके बाद सिर्फ अगर वो आपका सिंगल पॉइंट प्रोग्राम है कि you know पैसे हम सब लोगों को देंगे, तो दैट इज़ नॉट गवर्नमेंट.
और आपने अपनी बुक में लिखा भी है कि जो फर्टिलाइजर सब्सिडी बिल है एफ आई ट्वेंटी थ्री के लिए, that was two point two five lakh crore, और वो एंटायर बजटरी एलोकेशन जो था प्राइमरी और हेल्थ केयर एजुकेशन के ऊपर वो था one point zero five lakh crore. तो ये तो बहुत इनफैक्ट
तो हमें देखना है।
अब मिसमैच देखिए, अब मिसमैच ये नहीं कि फर्टिलाइजर वो एक सब्सिडी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं है, जस्ट मिसमैच देखिए, हम प्रायोरिटाइज क्या करना चाह रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट और ये सवाल बार बार हमें अपने आप से और अपनी सरकारों से पूछना चाहिए।
पर सर एक और चीज़ का जिक्र हुआ है, दैट इज नेशनल चैंपियंस. तो ये आपको लगता है कि कुछ चुनिंदा कॉर्पोरेट्स को एडवांटेज ज़्यादा मिलता है देश में, और वैसे भी विपक्ष बार-बार आरोप लगाता है सरकार के ऊपर कि ये दोस्तों की सरकार।
हमें आ, अच्छा होगा अगर भारत में बड़े कंपनियां पैदा होते हैं, हा? अगर आ, जो लोग चिप डिज़ाइन कर रहे हैं भारत में, बीस प्रतिशत लोग दुनिया में बीस twenty percent of chip design is done in in India. If those workers work for Indian companies, that would be great. If अगर हम एनवीडिया यहाँ पे पैदा करें या क्वालकॉम पैदा करें, that would be fantastic. लेकिन if we have to create those companies by favoring certain industrialists at the expense of other Indian uh, uh, producers, that becomes a problem. जो favored industrialists हैं, they're not necessarily the most competitive. And what we saw when we protect certain areas and favor them, we become much less competitive. आप, uh, आपको याद होगा, once upon a time we had three auto manufacturers that never progressed. वो जो एम्बेसडर कार थी, उसका same front was there for 50 years. So we have to be careful about protecting certain friends of the government, ensuring that everybody who comes into the country has to be a friend of this industrialist to come into the country, वरना पॉलिसीज उनके फेवर में नहीं जाएंगे। तो uh, हमें ध्यान रखना चाहिए कि प्लेइंग फील्ड लेवल होनी चाहिए। अगर उस प्लेइंग फील्ड में इंडियन चैंपियंस पैदा होंगे, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर फेवर करके चैंपियंस पैदा पैदा करेंगे, उसमें प्रॉब्लम है।
बड़ा होना प्रॉब्लम नहीं है, कैसे बड़ा हुआ जाए और आप ग्लोबली कंपेटिटिव बनते हैं कि नहीं, ये इस पे बहुत डिपेंड करता है कि किस तरह बड़े हुए हैं।
राइट, लेकिन चुनावों पे आते हैं सर, और उसमें अभी तो ये जो चुनाव नज़दीक आ रहे हैं इसमें इलेक्टोरल बॉन्ड्स का मुद्दा फिर से गर्म है। आप क्या इलेक्टोरल बॉन्ड्स के फेवर में हो? इनफैक्ट ये जो आप ही ने लिखा है बुक में कि 2019 चुनावों में पचपन हज़ार से साठ हज़ार करोड़ रुपए इलेक्शन फंडिंग हुई थी और इस साल तो उससे भी ज़्यादा होने की उम्मीद है। तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स की फंडिंग से रिलेटेड क्या this is transparent mechanism जिससे पॉलिटिकल पार्टियां फंडिंग जुटा सकती हैं, या फिर यहाँ पर भी एक पेज है? और सर हाल फिलहाल की एक खबर भी यही है कि कांग्रेस एमपी धीरज साहू के घर से 500 करोड़ रुपए के आसपास की रकम जो बरामद हुई है। तो इलेक्टोरल फंडिंग क्या ये ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म है कि नहीं?
नहीं, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में ये प्रॉब्लम है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड है कि नहीं। देखिए, जब आ, आ, एक इंडस्ट्रियलिस्ट इलेक्ट्रल इलेक्टोरल बॉन्ड्स में पैसा डालता है और कहता है कि इस पार्टी को दो, पब्लिक को मालूम नहीं है कि कौन से इंडस्ट्रियलिस्ट ने पैसे दिए, और ये नॉन ट्रांसपेरेंट है। अगर एक इंडस्ट्रियलिस्ट को गवर्नमेंट से फ़ायदा हुआ और वो पैसे वापस देते हैं गवर्नमेंट को, तो पब्लिक को कभी मालूम नहीं पड़ता कि ये इन्होंने पैसे दिए और किस लिए पैसे दिए। तो एक हेल्दी लोकतंत्र में सबको मालूम होना चाहिए किसने पैसे दिया, ये इलेक्शन फंडिंग कहाँ से आया। तो वो एक प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम है कि ये जब इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदते हैं तो एसबीआई जानती है कि किससे पैसे आए, और मेरे ख्याल में अगर कॉन्फिडेंस है कि किसी को और को नहीं पता चले तो अच्छा हुआ। लेकिन जब मैं इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ बात करता हूँ वो कहते हैं कि हमें कॉन्फिडेंस नहीं है कि ये सीक्रेट रहेगा, और अगर सीक्रेट नहीं रहेगा और इनकम्बेंट गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट या नेशनल गवर्नमेंट को पता चले कि किसने पैसे दिए हैं, तो उसके खिलाफ अगर ऑपोजिशन को पैसे दिया तो उसके खिलाफ क्या करेंगे गवर्नमेंट, तो वो डर है इंडस्ट्रियलिस्ट में। तो ये मेरे ख्याल में का, काफ़ी अनइक्वल प्लेइंग फील्ड बन जाता है कि जो सरकार के पक्ष में है वो दे सकते हैं और किसी को मालूम नहीं पड़ता कि किस लिए दे रहे हैं, और जो सरकार के विरुद्ध हैं वो कभी नहीं दे सकते हैं इस इस रास्ते से, क्योंकि सरकार सरकार को मालूम पड़ता है कि आपने उन उन ऑपोजिशन पार्टीज को दिया, क्यों दिया, और फिर एक्शन ले सरकार ले सकती है।
पर ये जो कैश मिला किसी घर से, तो this is a not transparent mechanism, ये तो वैसे भी।
हम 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 कैश के फेवर में नहीं है, हम ये इसके फेवर में है कि ट्रांसपेरेंट फंडिंग मैकेनिज्म हो। Electoral bonds don't serve that purpose. We need something better than electoral bonds. Obviously, we, we are not in favor of uh, you know, black money being used to fund elections. How do we get there? We need to make improvements. And I think it matters before the Supreme Court, they should make judgments. But the current system is unequal funding. You are pushing the cash into the opposition and the clean funding into whatever the government parties at the state or the center. And that makes it very unequal because uh, then you put your uh, police or ED to check the opposition, you find cash there, and you say, uh, yeah, the opposition is corrupt, but you've given them no other opportunity to get funding. So this is unequal funding.
अच्छा
और ये भाजपा या कांग्रेस या तृणमूल का प्रॉब्लम, ये एक सिस्टम सिस्टम सिस्टमिक प्रॉब्लम है। जो भी इनकम्बेंट होगा उसको अनफेयर एडवांटेज होगा, क्योंकि उनको डोनर लिस्ट शायद पता लग सकती है लेकिन अपोजिशन को नहीं लग सकती है। I think first we should have a serious debate कि इस लिस्ट को पब्लिक करना चाहिए कि
अच्छा, फिर फॉरेन पॉलिसीज, इंटरनेशनल पॉलिसीज के ऊपर भी आते हैं, और उसमें रोहित जी, यूएस और चाइना के बीच में तो ठन गई है, ये तो बात तो पता है, और इकोनॉमिक सुप्रीमेसी किसकी ज़्यादा है उसको लेकर कि कौन सबसे ज़्यादा तेज़ इकोनॉमी बन के दिखाएगा। लेकिन इस टसल में, इस कन्फ्लिक्ट में क्या इंडिया को एडवांटेज मिलेगा? जो हम कहते हैं चाइना प्लस वन, क्या ये प्लस वन भारत है या फिर कोई और देश होगा?
नहीं। प्लस वन एक एक जुमला है, प्लस वन बहुत सारे देश हैं। Plus one China plus one एक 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 जुमला है जो बताता है कि आप डी रिस्क करना चाहते हैं अपनी सप्लाई चेन्स बेसिकली आप चाहते हैं कि और देशों में भी वही चीज़ प्रोड्यूस हो, ऐसा ना हो कि चाइना एक ही चीज़ प्रोड्यूस कर रहा है जो जो यूएस को चाहिए। तो तो भारत को डेफिनेटली लाभ होगा। हम कहना चाह रहे हैं कि भारत को जितना लाभ होना चाहिए नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर आप एफडीआई नंबर्स देखिए, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स कम हो गए हैं लास्ट पाँच साल में। इनफैक्ट भारत को और लाभ होना चाहिए, दो साल, सॉरी लास्ट दो साल में कम हो गए हैं एफडीआई नंबर्स।
दो साल में, लास्ट साल
तो हमें इसका लाभ उठाना चाहिए और लाभ होगा भारत को। The the limited point we are making in the book is कि क्या उस लाभ को हासिल करने के लिए आपको बहुत ज्यादा सब्सिडीज देने की आवश्यकता है, क्योंकि ऑलरेडी वो मेक्सिको जा रहे हैं, वियतनाम जा रहे हैं। तो अगर अगर हमें सिस्टमेटिकली पॉलिसी करनी चाहिए कि किस तरह हम सप्लाई चेन्स को अट्रैक्ट कर सके इंडिया में आने के लिए। भारत को भारत को भारत की तरफ, भारत एक डेमोक्रेटिक देश है, बहुत ही अट्रैक्टिव देश है, हम एक पीस लविंग कंट्री हैं, हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री जिससे हमें बहुत लाभ हुआ है हिस्टोरिकली। जब हम गरीब भी थे तब भी हमारी दुनिया में एक अच्छा छवि थी, क्योंकि हम peaceful, peace loving democratic country थे। तो डेफिनेटली चाइना प्लस वन से इंडिया का लाभ होगा because of all these reason, because we are an attractive country, और हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इसका लाभ उठाएं।
अच्छा राजन सर, ये तो बात सबको पता है कि एनपीए के खिलाफ आप ही ने ही आवाज उठाई थी जब आप RBI के गवर्नर थे तब, और उस समय आपने कहा था कि सरकारी बैंक जो है वो एनपीए के बोझ के तरह के तले दबे हुए हैं और बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन अब सरकार कह रही है कि हमने टर्न अराउंड कर दिया। सर, अभी बैंकिंग सिस्टम की स्थिति कैसी है?
मेरे ख्याल में अच्छी है। जो हमने टर्न अराउंड शुरू किया था 2015 में, वो एसेट ये एनपीए डिस्क्लोजर वगैरह हमने किया था, तो उसके बाद काफ़ी साल लगे, आ, आ, ये बैंक्रप्सी कोड भी आई और उसके साथ मेरे ख्याल में क्लीन अप हुआ है बैंक्स में। और आप अगर क्रेडिट नंबर्स देखेंगे तो बढ़ रही है, वो अच्छी बात है। लेकिन आ, हमें ये भी इस पे भी ध्यान रखना चाहिए कि फिर से एनपीए प्रॉब्लम ना हो, और इसलिए मेरे ख्याल में RBI ने रिसेंटली जो अनसिक्योर्ड लोन्स पे कैपिटल रेगुलेशन लगाया है, क्योंकि वो सोच रहे हैं कि शायद इसमें प्रॉब्लम हो जाएगी क्योंकि क्रेडिट ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है।
अच्छा, लेकिन सर एक बात बार बार उठती है इंस्टीट्यूशंस के इंडिपेंडेंस को लेकर। बतौर RBI governor आपने कार्यकाल में क्या आपने ऐसी कोई चीज देखी कि सरकार दखल देती है RBI के किसी भी काम में?
नहीं, आई मीन कांस्टेंट डायलॉग होती है और आ, आ, सरकार कभी कभी कहती है कि हम आ, इसको फेवर करेंगे, और अगर आप कहते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है, जोखिम बढ़ाएंगे, बढ़ जाएंगे इकोनॉमी में, तो आपको एक्सप्लेन करना होगा कि सरकार को कि हम इसलिए एडवाइस कर रहे हैं कि ये इसको करना नहीं चाहिए और इसलिए करना नहीं चाहिए। तो मेरे ख्याल में वो डायलॉग डायलॉग चलती रहती है। इंडिपेंडेंस तो रखना चाहिए, लेकिन इंडिपेंडेंस में, डायलॉग में भी काफ़ी इंडिपेंडेंस हो सकता है।
तो इसको समराइज करते हैं पूरे इंटरव्यू को, तो आखिर में यही प्रश्न होगा, अगर आप चाहते हैं कि कोई नया सिस्टम बने, किसी नए तरीके से अप्रोच करे सरकार, तो अगर आपको तीन चीज़ें टॉप मोस्ट चाहते हो आप जो सरकार को करनी चाहिए, वो क्या होंगी?
एक तो शिक्षा पे एम्फेसिस करना चाहिए और, और ये जो बच्चे महामारी में आ, स्कूल नहीं गए उनका हालत देखना चाहिए और उन उनको इम्प्रूव करना चाहिए, वो नंबर वन। दूसरा, ये जो कुपोषण है उसको ख़त्म करना चाहिए। ये तो आ, बहुत ही शेमफुल बात है कि हमारा कुपोषण लेवल्स are above sub-Saharan Africa, तो ये दूसरी चीज़ करना चाहिए। तीसरी आ, मेरे ख्याल में आ, आपको कहना तो आप आप तीसरी बात कहिए।
No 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 आप फिनिश your thought
नहीं नहीं नहीं।
तीसरा ये है कि हमें बहुत सीरियसली ये सोचना चाहिए कि हमारा कंपैरेटिव एडवांटेज क्या है, किस क्षेत्र में हम सक्षम हैं, और हमें और इस पर डिबेट करना चाहिए, ओपन डिबेट होना चाहिए, और उस क्षेत्र में हमें आगे जाने का प्रयत्न करना चाहिए। हमें किसी और के मॉडल को फॉलो करने की जरूरत नहीं है। भारत ने इंडिपेंडेंस के टाइम से, जब हम सौ साल जब हम सौ साल इंडिपेंडेंस के मनाएंगे, व्हेन वी लुक बैक, हमें इस पार्ट में प्राइड होना चाहिए कि हमने अपना मॉडल बनाया, अपना मॉडल फॉलो किया, जो एक पुअर देश होने के बावजूद डेमोक्रेटिक रहा और जिसने अपनी ही एक सोच से एक इकोनॉमिक पाथ बनाया।
एक गाना का, you remind me of a song, ये फ्रैंक सिनात्रा का I did it my way. Twenty forty seven में हमें ये कहना चाहिए कि हमने अपने तरीके से किया है।
राजन सर बहुत शुक्रिया अपना समय biztak को देने के लिए, रोहित जी आपको बहुत शुक्रिया biztak को अपना समय देने के लिए। इंटरव्यू में मजा आ गया sir.
Thank you, thank you.
Thank you sir.
Thank you.